मेरा नाम आनन्द है और आप देख रहे हैं कोडेटर आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रिवीजन टूर की रिवीजन टूर मतलब बेसिकली हमने क्या किया है कि बहुत सारे कंसेप्ट जो बैगनर्स लेवल के लिए हैं वह हमने कंप्लीट कर लिया है अब मैं चाहता हूं कि जितनी वी चीजों को हमने कंप्लीट किया है क्यों ना उसका रिवीजन टूर कर लिया जाए जिससे शॉट में अगर आप सपोस कीजिए कि आप शॉट में रिवाइस करना चाहते हैं कि आपने अभी तक क्या-क्या है स्टार्ट से लिए कि अभी तक आज तक का इसको मैं बहुत शॉट में समझाऊंगा ताकि अगर आप शॉट में चाहते हैं यह समझना कि अभी तक हमने क्या-क्या पढ़ लिया है तो पस उसको आप यह देखे यह समझ के अगर यह स्लाइड और यह वीडियो आपने समझ करने वाली है क्योंकि मैंने लगबग आप माल के चलो कि beginners level का सारा concept क्लियर कर लिया है उसको अब कैसे एक ही वीडियो में या दो या तीन वीडियो हमारी लाइन उस वीडियो में कैसे हम पूरी तरस उसको आसानी से समझने फटा-फट वाली चीज़ तो यह हमारी python की रिव और आजकल की टाइब में यह बहुत है मैं जाद इसमें ब्रीफ नहीं करूंगा क्योंकि मैंने बिल्कुल छोटे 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 शॉटे शॉट नोट की टाइब आपको बताते चल रहा हूं और आजकल जो python ज्यादा तर यूज़ किया जाता है वो यूज किया आता है तो सबसे पहले किसी की programming language भी हम जानते है उसके tokens के बाले में tokens होते क्या है तो देखिए है जो भी आप programming पढ़ते है उसमें छोटे-छोटे parts होते हैं मतलब जैसे मैंने बताया कि alphabet जो starting अगर आप English बढ़ना सुरू करते हैं तो starting किस से करते हैं alphabets से करते हैं किसी की programming language की smallest entity होती है उसको हम लोग कहते है क्या tokens tokens को समझने के लिए इसे पांच पार्स में बढ़िवाइट गया है मतलब अगर इन पांच चीजों को आपने पढ़ लिया तो आप कह सकते हैं कि जितने भी elements python में यूज किया जाते हैं वो आपने पढ़ लिए अब उनको combine करके आप programming करना क्या कर सकते हैं स्टार्ट कर सकते हैं ठीक है तो अब सबसे पहले अगरा हम keywords पढ़ना चाहें ठीक है शारा short में आपको मिलेगा हर चीज short में फटा फटलिमीजन हो जाएगा keywords किसे कहते हैं तो keywords are reserved words मतलब यह क्या होता है reserved words होते हैं जिनकी खास कोई meaning होती है ठीक है जैसे for example true यादखी का true का tree capital है false का F capital है fall in or while none break elif बहुत साथ चीजे जो हैं यह ऐसे words हैं जिनका काम fix है और इन ही काम के लिए आप क्या कर सकते हैं इसको use कर सकते हैं अपनी programming में तो यह थे keywords दूसरा होता है identifier identifier क्या होते हैं तो identifiers are the names यह वह नाम है given to a variable जो आप किसी variable को देते हैं या किसी object को देते हैं या किसी function को देते हैं या या list को बहुत साई चीज़ हो मतलब किसी भी चीज़ को जिब आप एक नाम देते हैं वो नाम क्या कहलाता है identifier कहलाता है rules कि होते है first rule होता है that it must not be any reserve word मतलब किसी भी reserve word को यानि कि आप कह सकते हो कि int इस नाम का वेरीबल आप नहीं मान सकते हैं, इस नाम का वेरीबल नहीं मान सकते हैं, वाइल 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 नाम का वेरीबल नहीं मान सकते हैं, क्यों क्यो तो कोई एक alphabet होगा या तो क्या होगा अंडर्सकोर होगा मतलब है आपको यह variable 9a मानते हैं तो यह applicable नहीं है मतलब यह allowed नहीं है क्यों क्योंकि 9a में first character जो है वो क्या है नमबर है मतलब वो एक digit है इसलिए allowed नहीं है और next है no special symbols is allowed except underscore कोई भी special symbol allowed नहीं होगा except छोड़ कर इसको वाल्यूज तो literals या constants are those whose value cannot be changed during the execution of the program यहनी कि एक बार आपने इसमें जो value डाल दिया प्रोग्राम के execution के दर्म्यान यह कभी आप change नहीं कर पाएंगे यही concept रोता है किसका constants का इसे literals भी कहते है ठीक है there are different types of strings in python प्रण नहीं कहांगे इसे हम कहांगे constant there are different types of यहां पर गलट टैपी होगी है यहां पर आप कहांगे constants तो there are different types of constants in python अगर आप string constant आपका string type पाएंगे तो वो हो जाएगा string constant अगर number को आपने constant बना रखा तो numeric हो जाएगा बुलियन को constant बना रखा है तो बुलियन constant हो जाएगा और special literal none एक इसमें जानने वाली बात है none भी एक चीज होती है हमारे python में और यह क्या होता है special constant होता है none represents absence of a value none का मतलब होता है कि कहीं किसी भी variable में कोई value exist नहीं कर रही है यह है एक special literal याद अखिएगा none is a special literal यानि कि special constant राइट next है punctuators, punctuators मतलब तो punctuators इसे separators भी कहते है are used to organize sentence structure separating one element with other मतलब हम इसका यूज़ करके किसी भी चीज़ को organize करते है अबने programming को organize करते है जैसे यह parenthesis हो गया ठीक है यह फिर यह भी parenthesis हो गया यह add the rate का simple हो गया ठीक है यह bracket single quotes open close double quotes open close comma semicolon dot etc बहुत साई चीज़े होती है मतलब यह एक element को दूसरे element से separate करता है जैसे माल लिए जिए मैं लिखता हूँ a comma b तो मतलब क्या हुआ एक variable a है और एक variable क्या है बी है इन दोनों सेपरेटर ने क्लिए मैंने किसका यूश किया कॉमा का यूश किया इसलिए क्या कहलाएगा ठीक है या इसे पंचुएटर भी कहते हैं और लास्ट है हमारा operators ठीक है और यह आंसर या तो आपको हमेशा true देते हैं या तो क्या देते हैं फॉल्स देते हैं मतलब इनका रिप्लाई होगा आपको या तो सिर्फ क्या होगा फॉल्स होगा ठीक है आत्माटिक ओप्रीतर आप जाहनते हैं अन्युक्深 εκक लिए प्रफर्म क्या ना र्लॉजिकल अप्रेटर खोते हैं अन मतलब सारे अर्संट से होने चाहिए और not मतलब कि जो भी आपको दिया गया condition है उसको इस रिवर्स कर देगा मतलब यह true को false कर देता है identity operator मतलब is और is not मतलब एक नया operator है identity operator जो जावा में sorry जो python में है is और is not वैसे membership operator भी python में specially है जो है इन और इन नौन इन दोनों को अगर आपको वैसे नाम से clear है है या नहीं है मतलब क्या कि member मतलब कि किसी एक बड़े से data का member यानि कोई एक element search कर रहे है वो element है या नहीं है in और not in या is और not इससे हम क्या आख सकते हैं जान सकते हैं फिरते में मैं भी बोलूँगा मैं shortness हम इंखा रहा हूं अगर आप चाहिए तो एक प्लस फाइब को शॉटकट में लिख सकते हैं एक प्लस इकवल टू क्या फाइब उसको कहते हैं करेगा तो देखिया इसको परफॉर्म किया और उसके बाद values को कै कर दिया इसलिए से करते हैं अटमेटिक इसका यूज मैं बाद में आपको समझा दूगा यहां पर बैसिकली सम्झाने का मतलब नहीं है वीडियो लंबी हो जाएगी और और next है हमारा bitwise operator and or not यह तीनों याद रखिएगा logical भी होते हैं और bitwise operator भी होते हैं इन दोनों की बीच का difference काफी जादा होता है इसलिए basically हम जो यूज करते हैं अपने programming में वो logical operator इस and or not का हमेशा maximum use करते हैं तो हम जब भी बोलेंगे and or not आपको यह मानना है कि हम बात करने किसका logical operators का ठीक है अब आएए आगे बढ़ते हैं python में variables क्या होते हैं तो देखिए python में जो variables होते हैं वो dynamically typed होते हैं तो 5 क्या है integer है तो automatically किस टाइप का हो जाएगा इंपीजर टाइप का हो जाएगा तो वहीं यह लिखा हुआ है कि variables are used to store some value यानि variables का use किया जाता है कि इस values को store करने के लिए it is a memory location where values are stored है कैसी memory location ने जहां values को store किया जाता है in python to create a variable just assign its name to a value you want you need to specify you need not to यहां पर क्या होगा you need not to specify the data type आपको data type specify करने की जरुवर नहीं परती है ठीक है जैसे name equal to himarch मतलब क्या हुआ आपने name नाम का variable बनाया और तो जो value डाल दी वह हमarch डाल दिया तो यह automatically जो name variable है वह किस type का हो जाएगा string type का हो जाएगा मतलब variable भी बन जाएगा और इसका type भी decide हो जाएगा किस तरीके से तो जो भी आप value डालते हैं उस तरीके से पहले से मतलब variable declare करने की जुरूद नहीं पड़ती है डिरेक एक नाम लीजिए उसमें value डाल दीजिए उस नाम को वह variable माल लेगा और जो value आप उसमें डाल लेगा उस value के जाफसे वह data type क्या कर देगा कुछ से decide कर देगा ठीक है अब आईए नेक्स होता है देखे वही topic फिर से आ गया कि dynamic typing versus static typing क्या होता है तो in dynamic typing a data type is attached with a variable name when it is defined जैसे हम अगर c c++ java की बात करें तो हम क्या करते थे int a लिखते थे पहले ठीक है और फिर उसके अगले line हम a equal to 5 लिखते हैं मतलब क्या होगा कि हमको पहले पताना पड़ता था एक टाइप यह जो है वह इंटीजर टाइप का है ठीक है तब हम उसमें को भी इंटीजर वैल्यू डालते थे इस concept को हम कहते थे क्या static typing जबकि python में क्या है it in dynamic typing जो python की बात कर रहे हैं we need not to define a variable with data type so we can assign any type of value to it मतलब इसने हमें किसी भी तरह के data type बताने के जबरत नहीं होती है यहां पर क्या होगा अगर अगर आपने a को इंटीजर बना रखता था तो एक उल्ट जैसे राम डालते यह गलत बता देता यह होता है यह होता है difference दोनों में किसमे static typing और dynamic typing इसलिए python को हम बोलते है dynamically typed language okay तो मुझे लगता है कि आपको यह समझ में आ रहा होगा basically revision है तो थोड़ा सा जली-जली करना पड़ रहा है क्योंकि जादा चीजों को कम time में क्या करना पड़ता है cover करना पड़ता है अब आए अब आते next topic है हमारा multiple assignment multiple assignment का मतलब क्या होता है यह बस यह जाने a equal to b equal to c equal to 10 मतलब a में भी 10 चला जाएगा b में भी 10 चला जाएगा और c में 10 चला जाएगा यह पहला concept हो गया multiple assignment का दूसरा किस का है a,b,c equal to 10,20,30 मतलब क्या हुआ कि यह तीन variables अलग-अलग बनेंगे ठीक है a में क्या चला जाएगा a में चला जाएगा 10 b में क्या जाएगा 20 c में क्या जाएगा 30 मतलब क्या हुआ कि तीन variable आपने एक साथ माना उस तीरों में एक साथ क्या कर दिया value डाल दिया this is called multiple assignment of what values right I hope आपको समझ में आ रहा होगा ऐसे ही अकता आपको दो values को swap करने का program रिखना है तो बस यह लाइन लिखना है मतलब x,y equal to y,x मतलब x में y का value डाल दो y का value डाल दो x का value डाल लो that's it हो गया आपको अब नाम खत्म वाइट तो यह है multiple assignment का concept अब आते हैं output के बारे में output आप जानते हैं अगर हमें python में output करना है तो हमें बस print statement को यूज करना होता है जो भी कुछ हम double quotes में लिखते हैं वो as it is क्या हो जाता है प्रिंट हो जाता है वैसे में आप प्रिंट करते हैं अब यह चीज़ देखिए प्रिंट करते हैं तो जब जब आप प्रिंट स्टेटमेंट यूज करेंगे अटोमेटिकली हर बार आउट्पूट आपके नए लाइन में आएगा पहली दूसरी चीज़ है कि अगर आप चाहते हो मतलब अगर आप स्पेस नहीं भी देते हो और लगाता आप प्रिंट करत इतना ही लिख देते हैं तो क्या होता है इतना लिख देने पर सेपरेटर के तौर पर यह स्पेस देता है जब कि अब क्या करेंगा यह देगा है फिर देगा डॉलर का साइन फिर देगा टू फिर देगा डॉलर का साइन फिर देगा पाइफन मतलब क्या हुआ कि यह हो गया आपको separator के रूप में यूज कर रहा है किस चीज को डालर को वैसे ही print this is the first line, print this is the second line, print this is the third line तो देखिए यह आएगा first line में लिखा हुआ, यह आएगा second line में लिखा हुआ, यह आएगा third line में लिखा हुआ, लिकिन यहाँ पर हमने लगा दिया in equal to blank आपको next line में आने से हमने क्या कर दिया है, मना कर दिया है, तो जब यह line आप print करेंगे, this is fourth line, तो यह इसी line में आ जाएगा, मतलब उसी line में print होके, आएगा ना कि अपने आप ने line में आएगा, क्योंकि हमने यहाँ पर एक use कर लिया है, इसका नाम क्या end equal to what, blank, इसका मतलब यह हुआ, कि आपको end खुद से नए line में नहीं आना है, बल्कि blank, मतलब उसी line में, मतलब यह कहा सकते हैं, कि अगर आप print करके, उसी line में रहना चाहते हैं, ताकि अगला line जो print हो, उसी के साथ साथ print हो, तो end equal to, आप क्या देंगे, blank, डाल देंगे, तो sip मतलब क्या होगा, separ इंपूट को accept करना, हम कह जानते हैं, तो input in python is done using input method, यानि कि input method का use करते हैं, input करते हैं, और जो भी input होता है, further, the input is in the form of a string data type, यानि यह जो होता है, वो string data type में होता है, and hence, और इसलिए, if you want to convert the input to other data type, मतलब क्या होगा, simple सी बात है, कि by default जो आपकी acceptance होती है, input की वो होती है यह जाए, कि Q टईप में, string data type में, अगर आप अपने input को integer में convert में करना जाते हैं, तो ant use करोगे, float में convert करोगे, так fit flot में convert जाते हो, ठीक है अब आते हैं डेटा टाइप के बारे में तो डेटा टाइप आलेडी आप जानती हो चुकि जो हमारा python है वो dynamically type है तो dynamically जो है वो डेटा टाइप का पता चल जाता है आपको specially बताने के जरूरत नहीं होती है वह ही चीज़ लिखा हुआ है कि डेटा टाइप का आपको पढ़ना है कि डेटा टाइप क्या है तो ब्रॉडली 5 पार्ट जाते हैं नियुमिरिक में अगर आप आएंगे तो इंटीजर अफ्लोट और कॉम्पलेक्स नमबर भी इसने एक डेटा टाइप होता है ठीक है वैसे ही अगर आप सीक्मेंस में आएंगे तो नियुमिरिक में शिर्ण लेस्ट और टूपल होते हैं यह देटा टाइप सेंग पाइफन नेक्स नेक्सट ऑपरेटर का प्रेसिदेंस क्या होता है प्रेसिदेंस मतलब कि अगर बहुत सारे एक सांत हो तो कौन सा ओपरेटर पहले एक्सिक्यूट किया जाएगा यह है प्र प्रेंथेसिस फिर एक्स्पोनेंशियल फिर यह मल्टिप्लाइड डिवाइड भाइड ठीक है मुडलर्स ऑपरेटर फिर प्लस माइनस फिर यह रिलेशनल ऑपरेटर फिर नॉट फिर और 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 भी बीच में बहुत सारे थे लेकिन मैंने आपके लिए से वह चुना है जो र करता है मौजूद है तो ठीक है और next topic है हमारा typecasting. typecasting का meantलब क्या होता है ? कि एक data type में बदलना ठीक है ? तो first जो है Implicit second explicit implicit खुद बःखुद python का interpretation कर देता है मतलब हमें उसमें कुछ करने के जरूरत नहीं पड़ती है explicit का bağ होता हम इसे manually perform करते है तो an explicit type conversion is user defined, यह user defined होता है, अब हम से explicit क्यों पर रहे हैं, क्योंकि implicit तो अपने आप compiler करता है Python का, हम इसे कुछ करने की जरूरा रत है ही नहीं, तो explicit हम इसलिए परते हैं कि an explicit हम करते हैं, एक user खुद बखुद करता है, तो an explicit type conversion is a user defined conversion that forces an expression to be a specific type, मितलब हम जबर जिस्ति करात हैं, force कराते हैं, जैसे a equal to 3.0, b equal to 2.0, और जब हम यहां c equal to a plus b, normally हम c equal to a plus b करते हैं, तो जो c में value आती न, वो आती क्या 5.0, क्योंकि दोनों के दोनों जो है flood type से, तो यह भी flood type होता, लेकिन हमने क्या क्या गया, जबर जस्ति a, b को जोड़ा, जो 5.0 है, और इसको इंट contain करेगा, वो क्या contain करेगा, 5 contain करेगा, जो in teaser है, ना की 5.0 क्या करेगा, contain करेगा, और जब हम print c से c को print करेंगे, तो आपको पता है 5 print होगा, ना की 5.0 print होगा, यह होता है type conversion, तो यह revision tool का एक section खतम हो गया, अब revision tool का दूसरा section हम दूसरी वीडियो में करेंगे, वरना यह का जरू पसंद आगा और business को उन लोगों को जरू पसंद आएगा, जिन लोगों ने मेरी video tutorials को line by line step by step, या जो exam time में फटा फट पट revision करना चाहते हैं, उनके लिए video बहुत ही अच्छी है, तो I hope आपको यह video पसंद आई होगी, next video के इंतजार कीजिए, बहुत जल्दी मैं लोना, thanks watching the video और अगर आपको मेरी videos पसंद नहीं हों तो please like, subscribe and share कीजिए, thanks watching the video, thanks